हेलो बच्चों, मैं दीपेंद्र सिंह आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Radhey Study Hub में स्वागत करता हूं। तो इस लेक्चर में आप सभी पढ़ेंगे क्या? ऊर्जा संरक्षण का सिद्धांत। देखिए ऊर्जा संरक्षण का सिद्धांत क्या होता है। देखो नाम से पता चल रहा है ऊर्जा संरक्षण। संरक्षण का मतलब होता है ना उसको बढ़ना ना उसका घटना। ऊर्जा संरक्षण कह रहा है तो ऊर्जा संरक्षण के सिद्धांत के अनुसार ये बताया जाता है कि जैसे जब पृथ्वी बनी या पूरा ब्रह्मांड बना या ब्रह्मांड की जब उत्पत्ति हुई या उत्पत्ति से पहले, समझ रहे हैं, जितनी ऊर्जा वास्तव में थी आज भी उतनी ऊर्जा है और जितनी ऊर्जा आज है उतनी ही अब बाद में ऊर्जा रहेगी। बस होता क्या है कि एक प्रकार की ऊर्जा का परिवर्तन दूसरे प्रकार की ऊर्जा में हो जाता है। जैसे आपको एग्जाम्पल में समझाएं, घर में आपके क्या होते हैं, इलेक्ट्रिसिटी का प्रवाह होता है। इन्वर्टर क्या करता है, बैटरी में उसको रासायनिक ऊर्जा के रूप में स्टोर कर देता है। तो वैद्युत ऊर्जा ही किस में बदल गई, रासायनिक ऊर्जा में। फिर रासायनिक ऊर्जा क्या हुई कि जब बैट लाइट आपके यहाँ चली गई तो रासायनिक ऊर्जा फिर किस में कन्वर्ट हो गई, बदल गई, परिवर्तित हो गई वो विद्युत ऊर्जा में। समझ में आया? विद्युत ऊर्जा से रासायनिक ऊर्जा, रासायनिक ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा। जैसे सूर्य सौर ऊर्जा होती है, सूर्य के प्रकाश से सौर ऊर्जा ली गई। सौर ऊर्जा क्या हुई, इलेक्ट्रिसिटी के रूप में जाके और बैटरी में स्टोर हो गई रासायनिक ऊर्जा में। तो पहले सौर ऊर्जा से किस में बदली, वैद्युत ऊर्जा में या विद्युत ऊर्जा में। विद्युत ऊर्जा से बैटरी में किस में गई, रासायनिक ऊर्जा में। रासायनिक ऊर्जा से फिर किसमें आई, जब लाइट चली गई या सूर्य का प्रकाश खत्म हो गया तो किसमें आ गई, वो परिवर्तित हो गई रासायनिक ऊर्जा से फिर वैद्युत ऊर्जा में। और वैद्युत ऊर्जा से फिर हम लोग क्या कर रहे हैं, प्रकाश या बल्ब जला रहे हैं, ये सब जला रहे हैं, तो ये किसमें आ गई, फिर से प्रकाश ऊर्जा के रूप में। समझ रहे हैं ना प्रोसेस पूरा, एक से दूसरे में, दूसरे से तीसरे में, आपके आपस में क्या हो रही है, बदल रही है। तो माना जाता है, ये माना क्या ये है, इसका प्रमाण भी हम आपको प्रूव करेंगे कि जो ऊर्जा होती है वो क्या होती है, बिल्कुल संरक्षित होती है। वह सदैव ऊर्जा, मतलब जितनी ऊर्जा को ना तो ऊर्जा संरक्षण के सिद्धांत के अनुसार ऊर्जा को ना तो उत्पन्न किया जा सकता है और ना ही नष्ट किया जा सकता है। आपको थ्योरी में दिख रहा होगा स्क्रीन में, ऊर्जा को ना तो उत्पन्न किया जा सकता है और ना ही नष्ट किया जा सकता है। इससे केवल एक प्रकार की ऊर्जा से दूसरे प्रकार की ऊर्जा में परिवर्तित किया जा सकता है, बस, और कुछ नहीं। क्लियर? तो ये हो गया आपका ऊर्जा संरक्षण का सिद्धांत। और इस सिद्धांत के अनुसार ब्रह्मांड में जितनी भी ऊर्जा है वो सदैव क्या है, संरक्षित है, मतलब नियत है, ये ना घटती है ना बढ़ती है, केवल एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तित होती है। अब देखो ऊर्जा संरक्षण का सिद्धांत समझाएं आपको कि कैसे इसको प्रूव करते हैं कि वास्तव में ऊर्जा संरक्षित होती है कि नहीं प्रत्येक स्थिति में। तो देखो समझो, पहले तो आपको हमने काफ़ी एग्जाम्पल दिए लाइट वाइट के। अब देखिए जैसे क्या है कि ये है पृथ्वी तल, ये हो गया था। यहाँ से क्या किया गया, एक वस्तु को हम लोग उठा के ले गए और इसको हमने कहाँ पे रख दिया, एच ऊंचाई पे रख दिया। कितनी ऊंचाई पे रख दिया, एच ऊंचाई पे। तो ये पूरी ऊंचाई कितनी हो गई, एच। ये पॉइंट पे क्या है, ये ए पॉइंट मान लिया, और यहाँ पे कितनी ऊंचाई पे है, एच ऊंचाई पे। और यहाँ पे जो इस पिंड को रखा गया है, ले जाया गया है, इसका द्रव्यमान हमने क्या मान लिया, एम। माना पिंड का द्रव्यमान स्मॉल एम है, और इसकी क्या है कि पृथ्वी तल से ऊंचाई जो है वो कितनी है, स्मॉल एच है। क्लियर। पृथ्वी तल से जो ऊंचाई है वो कितनी है, एच है, एच मीटर है। अब देखो क्या हुआ कि ये जब यहाँ से यहाँ तक जाएगी तो यहाँ पे इसका वेग क्या होगा, शून्य होगा। यहाँ से यहाँ तक पहुँचने में क्या होगा, वेग आपका शून्य होगा। तो लिखेंगे कि माना एक वस्तु जिसका द्रव्यमान स्मॉल एम है को पृथ्वी तल से पृथ्वी तल से एच ऊंचाई तक बिंदु या एच ऊंचाई पर बिंदु ए तक ले जाया जाता है। बिंदु ए तक इसको ले जाते हैं। तब क्या होगा, बिंदु ए पर इसको लेके रोक दिया तो यहाँ पे क्या हो जाएगी, विराम अवस्था में हो जाएगी। किस अवस्था में हो जाएगी ये, विराम अवस्था में हो जाएगी। अब क्या होगा कि देखो यहाँ पे बिंदु ए पर जो होगा, बिंदु ए पर गतिज ऊर्जा, गति ऊर्जा जो होगी वो कितनी होगी, शून्य होगी। यहाँ पर वेग क्योंकि के बराबर होता है हाफ एम वी स्क्वायर, और यहाँ पे जब ले जाके रोक दिया तो वी का मान कितना हो गया, जीरो, तो इसका काम हो गया कैंसिल। अब इसके बाद क्या हुआ, जब ये तो जीरो हो गया तो स्थिति ऊर्जा निकालेंगे। स्थितिज ऊर्जा, स्थिति ऊर्जा जो होगी वो कितनी होगी, M G H, M G H होगी। एम जी एच क्यों होगी, क्योंकि एम है द्रव्यमान, जी है एच है ऊंचाई, और जी क्या है, पृथ्वी का गुरुत्वीय त्वरण, और पृथ्वी के तल से इसको ले जा रहा है, एम जी एच हो गया। तो निकालेंगे कुल ऊर्जा, अतः बिंदु ए पर कुल ऊर्जा, अतः बिंदु ए पर कुल ऊर्जा, कुल ऊर्जा यू बराबर हो जाएगा कितनी, गतिज ऊर्जा। कुल ऊर्जा जो होगी वो यू बराबर होगा गतिज ऊर्जा प्लस स्थितिज ऊर्जा। तो यू बराबर गतिज ऊर्जा जीरो और स्थितिज ऊर्जा कितनी आ गई, एम जी एच। तो यू बराबर आ गया एम जी एच के। कुल ऊर्जा है, कुल ऊर्जा को यू से नहीं लिखते हैं, स्थितिज ऊर्जा को लिखते हैं। तो कुल ऊर्जा आपकी कितनी आ गई, एम जी एच, कहाँ पे, पॉइंट ए पे। अगर ऊर्जा संरक्षित रहती है तो अगर हम यहाँ पे कोई बिंदु बी मान लें तो यहाँ पे भी अगर हम गतिज ऊर्जा निकालेंगे तो कितनी आनी चाहिए, वो भी एम जी एच आनी चाहिए। संरक्षित का मतलब हर जगह पे इतनी ही रहे। तो देखो ये यहाँ से हमने मान लिया एक्स ऊंचाई है, दूरी है, तो ये नीचे कितनी होगी, पूरी थी एच, पूरी थी एच, एच में एक्स कम हो गया तो ये कितना बचेगा, एच माइनस एक्स बचेगा बिंदु बी पर। तो अब निकालेंगे किस पे, बिंदु बी पर। तो बिंदु बी पर स्थिति ऊर्जा की बात करें तो निकालेंगे बिंदु बी पर। देखो बिंदु बी पर जो हमने किया तो मान लिया कि बिंदु बी पर जो इसका वेग है वो कितना है, वी है। अगर बिंदु बी पर, क्योंकि यहाँ से छोड़ी गई आ रही तो यहाँ पे ले के आया तो क्या होगा, इसका वेग कितना हो गया, वी। ठीक, तो बिंदु बी पर प्रारंभिक वेग जो था जब ऊपर से चली, प्रारंभिक वेग वो भी कहाँ पे, ए पे जो था यू, वो कितना था आपका, शून्य। और बिंदु बी पर वेग, बिंदु बी पर जो वेग हमने माना v, मान लिया कितना है, v है। क्लियर हुआ, बिंदु बी पर वेग कितना हो गया, v हो गया। अब निकालेंगे और विस्थापन कितना चला, x, यहां से यहां तक, ए से बी तक विस्थापन, विस्थापन कितना हो रहा है, आ रहा है x आ रहा है, x metre विस्थापन है। तब we square गति के समीकरण, गति के समीकरण आपने पढ़ा है, we square बराबर होता है U square plus two A S. तो v square equal U square की बात करें तो यू था प्रारंभिक वेग और प्रारंभिक वेग कितना आया था, जीरो, तो ये हो जाएगा zero plus two into A की बात करें तो ए आपका होता है त्वरण, मतलब गुरुत्वीय त्वरण, और यस होती है ऊंचा विस्थापन, तो विस्थापन कितना है एक्स, तो ये हो जाएगा we square बराबर टू जी एक्स, ये हो गया। क्लियर। अब जब ये हो गया टू जी एक्स तो आप निकालेंगे गतिज ऊर्जा।
कहाँ पे? बिंदु बी पर। तो बिंदु बी पर जो गति ऊर्जा आएगी वो आता है, गति ऊर्जा का फार्मूला होता है एक बटे दो एम वी स्क्वायर। तो एक बटे दो एम वी स्क्वायर और वी स्क्वायर की जगह रखेंगे टू जी एक्स, टू से टू कैंसिल, तो बिंदु बी पर गति ऊर्जा आ गई एम जी एक्स, ये हो गई गति ऊर्जा। बिंदु बी पर निकालेंगे स्थितिज ऊर्जा, बिंदु बी पर स्थितिज ऊर्जा, स्थितिज ऊर्जा निकालेंगे, यू बराबर होता है एम जी एच, एच मतलब ऊंचाई पृथ्वी के धरातल से, तो पृथ्वी के धरातल से ये ऊंचाई कितनी है, H minus X, H minus X. तो यू बी कितना आया, एम जी, एम जी का एच में गुणा करेंगे M G H, M G का करेंगे एक्स में गुणा तो हो जाएगा एम जी इंटू एक्स, ये हो गया यू बी। अब देखो आपको ये पता चल गया कि ये क्या आ गई, गति ऊर्जा आ गई आपकी, स्थितिज ऊर्जा आ गई आपकी। अब कुल ऊर्जा निकालेंगे तो बिंदु बी पर कुल ऊर्जा, कुल ऊर्जा निकालेंगे, कुल ऊर्जा कितनी आएगी, गतिज ऊर्जा, कुल ऊर्जा बराबर आएगी गतिज ऊर्जा प्लस स्थितिज ऊर्जा। गतिज ऊर्जा भैया कितनी आई आपकी, एम जी एक्स, और स्थिति ऊर्जा कितनी आई, M G H minus M G X, M G H minus M G X, M G X से एम जी एक्स कैंसिल, कितना आ गया, M G H. Same value आ गई, क्या आया, सेम वैल्यू आई ना, ये भी आ रही थी बिंदु ए पर एम जी एच और इस पे एम जी एच। अब ये माना कि ये यहाँ पे ले आए, यहाँ पे पॉइंट था सी, जब सी पे ले आएंगे तो एच का मान कितना हो जाएगा, जीरो। क्लियर। अब निकालेंगे बिंदु सी पर, बिंदु सी पर ए से हम लोग डायरेक्ट आ रहे हैं सी पे, ठीक है, अब इसको नहीं मेजर कर रहे हैं, कहाँ से आ गए, ए से डायरेक्ट सी पे। तो बिंदु सी पर गति के समीकरण, गति के समीकरण वी स्क्वायर बराबर U square plus two A S से, तो वी स्क्वायर इक्वल कितना होगा, यू स्क्वायर, यू कितना था प्रारंभिक वेग ए पे जीरो, ए की जगह रखेंगे जी, और एक्स की जगह कितनी ऊंचाई तय की, कितनी दूरी, कितना विस्थापन हो गया एच, ए से सी तक कितना विस्थापन, कितना विस्थापन है भैया एच, तो ये हो गया एच। तो वी स्क्वायर बराबर आ गया जीरो को इसमें ऐड करेंगे आएगा टू जी एच। अतः गतिज ऊर्जा, गतिज ऊर्जा निकालेंगे तो क्या होता है, के बराबर एक बटे दो किस पर निकालना है, सी पर, एम वी स्क्वायर। तो के सी इक्वल हो जाएगा एक बटे दो एम वी स्क्वायर की वैल्यू रखेंगे कितनी है, टू जी एच, टू से टू कैंसिल, तो के सी का जो मान आया वो आ गया एम जी एच। अब क्या निकालेंगे, स्थिति ऊर्जा। तो बिंदु सी पर स्थितिज ऊर्जा, स्थिति ऊर्जा यू बराबर क्या होता है, एम जी एच, एच होता है ऊंचाई। अब सी पर ऊंचाई कितनी रहेगी पृथ्वी के धरातल से, तो पृथ्वी के तो धरातल पे ही सी पॉइंट है, तो ऊंचाई हो गई जीरो, तो इसका मान क्या हो जाएगा, जीरो। अब निकालेंगे बिंदु सी पर कुल ऊर्जा। बिंदु सी पर कुल ऊर्जा निकालेंगे तो क्या आएगा, गतिज ऊर्जा मतलब एम जी एच प्लस स्थिति ऊर्जा, स्थिति ऊर्जा है जीरो, तो क्या आ गया एम जी एच, ये आ गया। अर्थात जो कुल ऊर्जा होती है वो हर जगह पे संरक्षित नियत होती है या संरक्षित होती है। ये भी एम जी एच आया, यहाँ पे भी निकाला एम जी एच आया बिंदु बी पर, और बिंदु सी पर भी निकाला तो क्या है, एम जी एच ही आया। तो प्रत्येक बिंदु पर जो स्थिति ऊर्जा होती है वो क्या होती है, संरक्षित होती है। अतः यह लिखेंगे यही क्या है, ऊर्जा संरक्षण का सिद्धांत है। या अतः प्रत्येक बिंदु पर ऊर्जा संरक्षित है। तो ये आपका हो गया ऊर्जा संरक्षण के सिद्धांत के निगमन, या लिख सकते हैं गुरुत्व के अंतर्गत मुक्त रूप से गिरती हुई वस्तु, ठीक है, किस प्रकार से करेगी, ये इस प्रकार आपको नोट करना है। ऊर्जा संरक्षण का उदाहरण भी मान सकते हैं आप, नोट कर लीजिए बच्चों। देखो ऊर्जा संरक्षण के सिद्धांत पर आधारित न्यूमेरिकल। देखो पहला न्यूमेरिकल आपको दे रहा है 10 किलोग्राम के एक पिंड को पृथ्वी से 20 मीटर की ऊंचाई पर रखा जाता है। तो कह रहा है कितने किलोग्राम की वस्तु है, 10 किलोग्राम की वस्तु है, तो जो द्रव्यमान है, द्रव्यमान m इक्वल दे रहा है 10 केजी। फिर इसके बाद आपसे कह रहा है कि पिंड को 20 मीटर की ऊंचाई पर रखा जाता है, तो जो ऊंचाई दे रहा है एच इक्वल वो आपको दे रहा है कितनी, 20 मीटर।
20 मीटर की ऊंचाई पर इसको रखा जाता है। कह रहा है कि यदि इसे ऊपर से गिराते हैं तो गणना कीजिए कि नंबर एक, कह रहा है एच के मान में, और आपको जी का मान आपको वैल्यू दे रहा है, कह रहा है 10 मीटर प्रति सेकंड है। अब आपसे क्वेश्चन प्रश्न में कह रहा है, कह रहा है नंबर एक में एच ऊंचाई पर पिंड की कुल ऊर्जा, एच ऊंचाई पर पिंड की कुल ऊर्जा निकाल लो। कुल ऊर्जा, कुल ऊर्जा क्या होगी? गतिज ऊर्जा प्लस स्थितिज ऊर्जा। तो कुल ऊर्जा बराबर होगा गतिज ऊर्जा प्लस स्थितिज ऊर्जा। फिगर से समझेंगे, छोटा सा फिगर बना रहा है। टोटल जो ऊंचाई दे रहा है वो आपको दे रहा है 20 मीटर। पिंड का द्रव्यमान आपको ये दे रहा है। तो देखो यहाँ पे जब वस्तु ले जाएंगे तो अपनी अधिकतम ऊंचाई पर जो वेग होता है वो कितना होता है? शून्य होता है। तो ये होता है एक बटे दो एम we square और प्लस स्थितिज ऊर्जा होती है एम जी एच। तो एक बटे दो एम तो आप रख देंगे, कितना दे रहा है? दस किलोग्राम। वी जो होगा वो कितना होगा? शून्य, जीरो, प्लस एम होगा दस किलोग्राम। जी कितना दे रहा है? दस दे रहा है। अधिकतम ऊंचाई कितनी दे रहा है? बीस मीटर दे रहा है। जीरो का जब किसी में मल्टीप्लाई करते हैं तो आपको पता है क्या आता है? शून्य आता है, जीरो हो जाता है। अब इसका आपस में गुणा कर देंगे तो टू और कितने जीरो? एक दो तीन, दो हज़ार जूल आ गई ऊर्जा। पहला हो गया आंसर, समझ रहे हो ना? हम्म। अब देखो सेकंड कह रहा है बिंदु एच वन पर पिंड की ऊर्जा जो पृथ्वी तल से पाँच मीटर की ऊंचाई पर है। ये भैया पृथ्वी तल सा यहाँ से पाँच मीटर की ऊंचाई पर अब आपको ऊर्जा बतानी है कितनी होगी। पाँच मीटर की ऊंचाई पर ऊर्जा आपको ज्ञात करनी है। तो ये वाली जो ऊंचाई हो जाएगी वो कितनी होगी? बीस में से पाँच जाएंगे पंद्रह मीटर, समझ रहे हो? अब इसको देखो समझो, अब निकालेंगे कहाँ पे ये एच वन ऊंचाई पर। सेकेंड पॉइंट कह रहा है एच वन बराबर पाँच मीटर पृथ्वी तल से निकालना है कुल ऊर्जा।
पृथ्वी तल से कितनी ऊंचाई पर है? इतनी ऊंचाई पर। अब सबसे पहले निकालो इसका वेग वी स्क्वायर बराबर। वी स्क्वायर बराबर गति के समीकरण से पढ़ा है यू स्क्वायर बराबर टू ए एस से। तो वी स्क्वायर बराबर प्रारंभिक वेग कितना था? शून्य, तो ये जी शून्य हो गया, जीरो हो गया। टू इंटू ए की जगह रखेंगे जी, जी की जगह कितना रख देंगे? दस। एस, एस की जगह वैल्यू रखेंगे, एस मतलब विस्थापन। तो यहाँ से यहाँ तक आने में कितना विस्थापन है? पंद्रह। पंद्रह दूनी तीस, तीस का इसमें गुणा करेंगे तो वी स्क्वायर आ गया थ्री हंड्रेड, इतने ये आ गया वी का मान। तो निकालेंगे एच ऊंचे वन ऊंचाई पर कुल ऊर्जा। कुल ऊर्जा बराबर क्या होगा? गतिज ऊर्जा प्लस स्थितिज ऊर्जा। तो गतिज ऊर्जा क्या होगी? गतिज ऊर्जा होगी हाफ एम वी स्क्वायर। तो एक बटे दो एम वी स्क्वायर, एम दे रहा है आपको दस किलोग्राम, इंटू होता है वी स्क्वायर, और वी स्क्वायर का मान आया थ्री हंड्रेड, तीन सौ, ये आ गया तीन सौ। स्थिति ऊर्जा होती है एम जी एच, एम दे रहा है दस किलोग्राम, जी दे रहा है आपको दस, और एच अब ऊंचाई कितनी है? पाँच। दो से काटेंगे इसको कितना आ जाएगा? डेढ़ सौ। एक सौ पचास का दस में गुणा करेंगे पंद्रह सौ, और प्लस ये हो गया फाइव हंड्रेड, कितना आ गया? दो हज़ार जूल। क्लियर हुआ? अब कह रहा है थर्ड में कह रहा है पृथ्वी तल पर पिंड की कुल ऊर्जा ज्ञात कीजिए। तो पृथ्वी तल पर, अब कहाँ पे निकालना है? पृथ्वी तल पर। थर्ड में कह रहा है पृथ्वी तल पर। तो पृथ्वी तल पर निकालने के लिए सबसे पहले तो आप लगाएंगे वी स्क्वायर बराबर, वी स्क्वायर का जब मान निकालेंगे तो वी स्क्वायर इक्वल जो आएगा वो आपका आ जाएगा U square plus two A S से। वी स्क्वायर इक्वल यू क्या था यहाँ से पर प्रारंभिक वेग जीरो, टू कितना था बना रहेगा, ए की जगह जी का मान दस, एस अब विस्थापन यहाँ से यहाँ तक विस्थापन कितना है बीस, तो वी स्क्वायर आ गया आपका कितना, दो दूनी चार, चार सौ, चार सौ हो गया वी स्क्वायर का मान। तो निकालेंगे पृथ्वी तल पर कुल ऊर्जा।
कुल ऊर्जा बराबर क्या होगा, गतिज ऊर्जा प्लस स्थितिज ऊर्जा। तो गतिज ऊर्जा कितनी आएगी, एक बटे दो एम वी स्क्वायर, तो एक बटे दो एम की जगह बेटा कितना रखेंगे, दस किलोग्राम, वी स्क्वायर की जगह पे कितना रखेंगे, चार सौ, प्लस स्थिति ऊर्जा, स्थिति ऊर्जा होता है एम जी एच, एम की जगह दस, जी की जगह दस, एच पृथ्वी तल पर ऊंचाई कितनी है, जीरो हो गया जीरो, दो से काटेंगे दो सौ आएगा, दो सौ का दस में गुणा करेंगे हो जाएगा दो हज़ार, ये जीरो का इसमें गुणा करेंगे जीरो, तो ये कितना आ गया दो हज़ार, ये आ गया। तो आपका क्या हुआ, कह रहा है कि तो ये आपकी ऊर्जा ये भी आ गई। कह रहा है इन आंकड़ों से सिद्ध करो कि तंत्र की कुल ऊर्जा तीनों बिंदुओं पर स्थिर है या संरक्षित है। तो लिखेंगे इस प्रकार, क्या लिखेंगे, चूंकि प्रत्येक बिंदु पर कुल ऊर्जा दो हज़ार जूल है, अतः इस प्रकार ऊर्जा संरक्षण का सिद्धांत सिद्ध होता है। तो ऊर्जा संरक्षण का सिद्धांत क्या हुआ आपका, सिद्ध हो गया और आपका ये प्रूव हो गया इस पर। क्लियर? कोई दिक्कत? अगर दिक्कत है तो रिवर्स करके देखिए या अपने कमेंट्स करके बताइए, ठीक है। तो आपका ये न्यूमेरिकल आप नोट कीजिए, फिर इसके बाद दूसरा बताया जाए। देखिए second numerical, second number numerical में आपसे कह रहा है पाँच किलोग्राम द्रव्यमान का एक वस्तु है, जो वस्तु का जो द्रव्यमान दे रहा है m बराबर दे रहा है पाँच किलोग्राम, पाँच किलोग्राम द्रव्यमान की क्या है आपको एक दे रहा है वस्तु है, और आपसे कह रहा है कि क्या है कि एक हज़ार सेंटीमीटर की ऊंचाई पर रखी है, तो ऊंचाई जो दे रहा है h इक्वल वो दे रहा है एक हज़ार सेंटीमीटर, सॉरी ग्यारह हज़ार सेंटीमीटर। सेंटीमीटर को मीटर में बदलते हैं तो आप सभी को पता है कितने से डिवाइड कर देते हैं, ये सौ से डिवाइड कर देते हैं, तो ग्यारह हज़ार डिवाइडेड बाई हंड्रेड इतने मीटर, तो एच जो आया दो जीरो से दो जीरो खलास हो गए, समझ गए। तो एच आ गया एक सौ दस मीटर।
ये क्या हुए, एक दूसरे से खत्म। अब देखो इसके बाद आपसे कह रहा है, कह रहा है कि जी के अंतर्गत स्वतंत्रता, स्वतंत्रता पूर्वक नीचे गिरता है, पृथ्वी पर पहुंचने पर इसका वेग ज्ञात कीजिए और इसकी कुल ऊर्जा की गणना कीजिए। तो सबसे पहले निकालेंगे इसकी एच ऊंचाई पर स्थितिज ऊर्जा। तो एच ऊंचाई पर स्थितिज ऊर्जा, अब स्थिति ऊर्जा का जो फार्मूला होता है वो आपको पता है कि क्या होता है, एम जी एच, ये होता है। एम जी एच की बात करें तो एम आपको दे रहा है कितना, पाँच किलोग्राम, जी आपको दे रहा है उसमें प्रश्न में दे रहा है दस दे रहा है जी, और एच की वैल्यू रखेंगे तो एच का मान आपको कितना दे रहा है, एक सौ दस। तो ग्यारह पचे पचपन और ये दो जीरो, तो पचपन सौ जूल आ गई इसकी क्या स्थिति ऊर्जा। ये स्थिति ऊर्जा ही क्या होगी कि जब पिंड गति कर रहा है तो ये स्थिति ऊर्जा ही किसमें बदल जाएगी, गति ऊर्जा में बदल जाएगी। तो लिखेंगे पिंड के नीचे गिरने पर, नीचे गिरने पर स्थितिज ऊर्जा गतिज ऊर्जा में परिवर्तित हो जाएगी, परिवर्तित हो जाएगी। गति ऊर्जा में जब परिवर्तित हो जाएगी अर्थात गतिज ऊर्जा बराबर होगा, गतिज ऊर्जा बराबर कितने के हो जाएगा, इसी पचपन सौ के, पचपन सौ जूल हो गई क्या इसकी गतिज ऊर्जा। अब गतिज ऊर्जा का फार्मूला प्रयोग करेंगे तो गतिज ऊर्जा का फार्मूला आपको पता है क्या होता है, एक बटे दो एम वी स्क्वायर, एक बटे दो एम वी स्क्वायर, और एम वी स्क्वायर बराबर इतने कितने के दे रहा है, पचपन सौ के। आपको निकालना किसका मान है, वी स्क्वायर का। तो वी स्क्वायर जब निकालेंगे तो आएगा पचपन सौ, दो डिवाइड में है मल्टीप्लाई में आ जाएगा, और ये एम कहाँ पे है मल्टीप्लाई में, तो कहाँ पे आ जाएगा, डिवाइड में आ जाएगा। तो वी स्क्वायर इक्वल आ जाएगा fifty five hundred into two upon M की वैल्यू पुट करेंगे, मान रखेंगे फाइव आ रहा है, पाँच से इसको डिवाइड करेंगे तो ग्यारह बार जाएगा, तो ये आ जाएगा ग्यारह सौ गुणा दो, कितना हो गया बाईस सौ। तो v equal क्या हो जाएगा, स्क्वायर हटाएंगे तो इसमें रूट लग जाएगा बाईस सौ।
अब बाईस सौ को आपको क्या करना है कि इसको आपको सॉल्व करना है, तो इसका मान निकालिए बाईस सौ का। तो भैया बाईस सौ के करेंगे हम वर्गमूल निकालेंगे, चार से काटेंगे, चार चौको सोलह, बारह में छः गए बचेंगे छः, यहाँ पे एक में एक गए जीरो, दो से एक सात उतारते हैं, इन दोनों को जोड़ेंगे चार चार आठ। अब यहाँ कितना मान रख दें कि क्या हो कि ये सॉल्व हो जाए, तो अब यहाँ पे रखेंगे छः, छः आठ छंग छः छंग छत्तीस की छः, आठ छंग अड़तालीस, अड़तालीस और तीन उनचास पचास इक्यावन, क्योंकि सात बार रखेंगे तो आठ सत्ते छप्पन और सात सात छः सात सत्ते उनचास, छप्पन में उनचास जब जोड़ेंगे तो क्या होगा, ये ज़्यादा हो जाएगा, क्योंकि देखो सात से पहले करके दिखा दें आपको, सात से करेंगे अगर सात छंग बयालीस और सतु अठे छप्पन, छप्पन चार कितना हो जाएगा साठ, तो ये ज़्यादा हो रहा है। तो इसलिए क्या करेंगे, कितने बार, ए सॉरी सात था यहाँ पे, सात करेंगे तो सात सत्ते उनचास नौ आएगा यहाँ। तो जब छः बार करेंगे तो छह छंग छत्तीस की छः हासिल लगा तीन, आठ छंग अड़तालीस, अड़तालीस उनचास पचास इक्यावन, ये दस में छः गए बचेंगे चार, नौ में एक गया बचेंगे आठ, ये हो गया जीरो, इसमें ये छः जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा बानवे, कितना आ गया नाइन्टी टू आ गया। अब क्या करें कि जब दशमलव लगा देंगे अगर तो यहाँ पे दो जीरो एक साथ बढ़ेंगे, अब ये नौ बार जाएगा, तो ये आंसर ऑलमोस्ट आपका कितना आएगा फोर्टी सिक्स पॉइंट नाइन ये आपका आएगा। और किताब में आपके दे रहा है इतना ही दे रहा है आपको, इतने मीटर प्रति सेकंड। पहला तो आपका आंसर आ गया जो आपको वेग निकालना था वेलोसिटी। सेकंड में आपसे कह रहा है, सेकंड में आपसे पूछ रहा है, कह रहा है कि कह रहा है पृथ्वी पर पहुंचने पर इसकी कुल ऊर्जा ज्ञात करना है। तो पृथ्वी तल पर कुल ऊर्जा, और कुल ऊर्जा क्या होती है, स्थिति ऊर्जा प्लस गतिज ऊर्जा। स्थितिज ऊर्जा प्लस गतिज ऊर्जा। स्थितिज ऊर्जा कितनी होगी पृथ्वी तल पर, जब पृथ्वी तल पर बात करेंगे, जैसे ये है और पृथ्वी तल पर आ गए तो एच का मान होता है जीरो और ये होता है एम जी एस, तो ये क्या हो जाएगा जीरो। और गतिज ऊर्जा जो थी ये पहली वो कितनी आई थी, ये पचपन सौ, यही तो कन्वर्ट होगी जो स्थितिज ऊर्जा ऊपर थी वो गतिज ऊर्जा में, और ये सब आपको हम बता भी चुके हैं। तो इसका आंसर आ गया, ये थर्ड भी आ गया पचपन सौ जूल।
क्लियर? पहला आंसर वेग पूछ रहा था, ये हो गया। दूसरा पूछ रहा था पृथ्वी तल पर कुल ऊर्जा, तो कितनी होगी? पचपन सौ जूल आपका ये आंसर हो गया। नोट कर लीजिए आप लोग। ठीक है, थर्ड नंबर प्रश्न। थर्ड नंबर में आपसे कह रहा है एक टरबाइन के ब्लेड्स पर nine into ten to power three या नौ गुणा दस की घात तीन किलोग्राम जल, तो जल का जो द्रव्यमान दे रहा है एम इक्वल, वो आपको दे रहा है नौ गुणा दस की घात तीन किलोग्राम। ये आपको इसका दे रहा है आपको द्रव्यमान। इसके बाद आपसे कह रहा है कि प्रति मिनट, तो समय जो हो गया टी बराबर वो दे रहा है एक मिनट, और मिनट को जब आप सेकेंड में बदलेंगे तो कितना हो जाएगा साठ सेकेंड। ये हो गया टी का मान। इसके बाद आपसे कह रहा है कि गिर रहा है ऊंचाई पर, दस मीटर की ऊंचाई पर गिर रहा है, तो जो ऊंचाई दे रहा है आपको एच इक्वल वो दे रहा है आपको दस मीटर, और जी का मान दे रहा है दस मीटर प्रति सेकेंड है, दस मीटर प्रति सेकेंड स्क्वायर। आपसे कह रहा है टरबाइन की शक्ति ज्ञात की है, तो शक्ति बराबर निकालेंगे, जो शक्ति होगी वो शक्ति जो होगी P बराबर होता है W अपॉन T, आप पढ़ चुके हैं। तो भैया ये जो किया गया कार्य होगा ये क्या होगी, ऊपर ऊंचाई तक ले जाने में इसकी स्थिति, स्थिति ऊर्जा के बराबर, मतलब एम जी एच के बराबर होगा ना, ये किया गया कार्य जो होगा वो इसकी स्थिति ऊर्जा के बराबर। तो किसी वस्तु को एच ऊंचाई तक ले जाने में जो किया गया कार्य होता है वो एच ऊंचाई पर उसकी स्थिति ऊर्जा के बराबर होता है। तो एम जी एच, एम की वैल्यू रखेंगे नाइन इंटू टेन की पावर थ्री, जी का मान रखेंगे दे रहा है दस, और एच का मान दे रहा है आपको दस, टी का मान दे रहा है साठ, जीरो से जीरो कैंसिल, तीन त्रिक नौ, तीन दूनी छः, दो से काटेंगे दो पंचे दस, तो पाँच तीन कितना हो गया पंद्रह गुणा दस की घात तीन, इतने वाट आ गई इसकी शक्ति। P का मान आपका इतना आ गया, और ये इसका क्या हो गया आंसर हो गया। तो इस लेक्चर में बच्चों इतना ही। आप सभी को अगर लेक्चर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, अन्य दोस्तों तक शेयर भी करें और नियमित रूप से पढ़ाई करते रहें।